हेलो दोस्तों, एक्सेल के इस वीडियो Tutorial में आज हम ग्रेड कैलकुलेट करना सीखेंगे। यानी कि किसी भी मार्कशीट में स्टूडेंट्स का जो ग्रेड आता है A B C D A plus या जो भी आप ग्रेड देखते हैं उसे आज हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर मेरे चैनल को Subscribe कर ले और Notification Bell को भी दबा दे, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स, मैं हूं Vijay Sahu और आप देख रहे हैं Vijay CompEducation. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं ये हमारा एक मार्कशीट है जहाँ पे स्टूडेंट नेम है और ये पांच सब्जेक्ट है। टोटल और परसेंटेज हमने निकाल लिए मेरे पिछले वीडियोस में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जरूर देखें कि ये टोटल और परसेंटेज कैसे निकालते हैं। आज हम निकालना सीखेंगे ग्रेड। तो ग्रेड के लिए जो फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे हम वो देखते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे इक्वल टू और यहाँ पे जो फॉर्मूला इस्तेमाल होगा वो हम if formula का इस्तेमाल करेंगे, if function का। तो हमने सबसे पहले इफ लिखा और देखिए इफ लिखते ही यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे इफ आ चुकी है। हमने टैब को प्रेस किया। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं लॉजिकल टेस्ट हमें देनी है, तो हमें क्या निकालनी है, ग्रेड। ग्रेड हम किस पे निकालेंगे, तो परसेंटेज पे हम ग्रेड निकालेंगे। तो हमने परसेंटेज को फर्स्ट सेल को सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे हम देंगे ग्रेटर इक्वल टू, अगर कोई भी स्टूडेंट 80 से ज्यादा नंबर लेके आता है, परसेंटेज लेके आता है, तो उसका ग्रेड क्या हो जाएगा, ए ग्रेड हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया हमारा पहला लॉजिकल टेस्ट। दूसरा क्या है, फिर से हम if function लगाएंगे, ब्रैकेट है, फिर परसेंटेज हमारा सेलेक्ट हो गया आई फोर। यहाँ पे जो ग्रेटर इक्वल टू 70 यानी कि 70 से 80 के बीच में जो भी स्टूडेंट्स आएंगे उनका ग्रेड होगा बी। ये हमारा दूसरा लॉजिकल टेस्ट हुआ। तीसरा लॉजिकल टेस्ट हम क्या लगाएंगे, फिर से हम इफ देंगे आई फोर। तीसरा लॉजिकल टेस्ट है ग्रेटर इक्वल टू 60 यानी कि जो स्टूडेंट 60 से 70 तक आए हुए हैं वो क्या होगा, वो हमें मिल जाएंगे सी ग्रेड में। अब जो लास्ट है हमारा, आप चाहे तो लगा सकते हो उसके साथ डी ई, अब अपने हिसाब से इसको आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, मैं यहां पे रखता हूं। और जो रिमेनिंग बचे यानी कि जो 60 से कम लेके आए हैं उनको क्या मिलेगा, डी ग्रेड मिलेगा।
अब हम यहाँ पे ब्रैकेट बंद करेंगे तो हमारा कितना ब्रैकेट ओपन है, देखिए ये एक ब्रैकेट है, ये एक ब्रैकेट और ये एक ब्रैकेट। तो हम भी यहाँ पे लास्ट में तीन ब्रैकेट हमने क्लोज कर दिया। फिर से एक बार फॉर्मूला को समझते हैं। पहला है ग्रेटर देन 80, जो भी स्टूडेंट 80 से ज्यादा परसेंटेज लाए हुए हैं उनको मिलेगा ए ग्रेड। दूसरा में क्या है, जो स्टूडेंट 70 से 80 के बीच में है उनको मिलेगा बी, और जो स्टूडेंट 60 यानी कि 60 से 70 के बीच में है उनको मिलेगा सी, और जो 1 से लेकर 60 के बीच में है उनको मिलेगा डी ग्रेड। अब जैसे मैं इंटर प्रेस करता हूं, देखते हैं रिजल्ट क्या आती है। ये मैंने इंटर प्रेस किया, बूम गाइस, तो पहला जो हमारा ग्रेड आ गया ए, क्यों? क्योंकि परसेंटेज 80 से ज्यादा है, सो ये हमारा ए ग्रेड आ चुका है। अब हमें बार बार सेम फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है ये रिमेनिंग सेल्स में। हम क्या करेंगे, ये हमारा जो प्लस साइन आ रहा है ये कॉर्नर पे, यहाँ पे आएंगे और इसको ड्रैग कर देंगे लास्ट तक, जहां तक आपको लेके जानी है, और छोड़ देंगे। तो ये ऑटोमेटिक बूम गाइस आपका सारा ग्रेड शो कर दिया। अब देखिए 70 से 80 के बीच में बी ग्रेड, ये 70 के 80 के बीच में बी ग्रेड, ये जो है 60 से 70 के बीच में तो सी ग्रेड है, और ये आप डी ग्रेड देख रहे हैं, ये 60 नहीं है यानी कि 60 के अंदर है तो डी ग्रेड। अब अगर आप इसको चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने चेंज कर देता हूँ कुछ और, 35 कर देता हूँ, 30। बूम गाइस, आप देख रहे हैं ये चेंज हो गया सी ग्रेड में, यहाँ पे परसेंटेज चेंज हो गया तो ये सी ग्रेड में चेंज हो गया। तो इस तरह से आप कहीं पर भी किसी का भी ग्रेड निकाल सकते हैं एक मार्कशीट में किसी भी स्टूडेंट का। होप गाइस वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।